नमबर आने वाले इन नमबर कैसे रह सकते हैं बताने के लिए सीश्टी मिरसा जो लुए शीष्टी बनाइए मारुथी के नमबर के बारे में इसबार मार्ती सुजुकी की बात करें तो सबसे एहम होगा कमपनी के मार्जिंस देखना क्योंकि पिछले क demokrat में 9.8% पे company के margins दर्ज हुए थे इस बार 10.5% के आसपास हमें आकड़ा के उमीद कर रहे हैं और अगर 10% से जादा margins आते हैं तो Q2 FY21 के बाद हम देखेंगे कि company अपने margins 10% से जादा post करेगी तो सबसे एहम ये आकड़ा होगा देखना बट इसके अलावा सबी बैमानों पे हम उमीद कर रहे हैं कि तिमाही दरतिमाही अच्छी ग्रोध देखने को मिलेगी आए की बात करें तो साड़े 12% की ग्रोध की हमारी उमीद है इबिड़ा में साड़े 21% के उचाल की हम उमीद कर रहे हैं 3441 करोज हमारी उमीद है मार्जन हमने बताया ही के साड़े 10% के आसपास हम अनुमान लगा के चल रहे हैं मुनाफ़े में साड़े 6% के ग्रोध के साथ 2502 करोड ये आकरा आते वे दिख सकता है रिलाइजेशन की बात करें तो जिस तरीके से कंपती ने फ्राइज हाइक्स लिए है वालिम्स इंप्रूव होते वे नज़र आ है वहाँ पे 3% के ग्रोध रहेगी SUV का जो मार्केट शेर है उसमें बहुत जादा सुधार तो नहीं हुआ है पर हाँ देखना काफी important होगा कि आगे के लिए कि सरीके का company outlook देख रही है काफी सारे नए launches भी हुए है उसको लेकर भी क्या booking number सामने आ रहे है उस पे भी नज़र रहेगी और आखरी में जो की dealers अभी highlight कर रहे है कि धीरे धीरे करके जो car की booking numbers है उसमें थोड़ी कटोती हो रही है उस पे company का क्या कहना है इस पे भी हमारी नज़र रहेगी तो मारती सुज़की के numbers का इंतजार है ठीक है numbers numbers के साथ जुड़े हुए क्या important points है सब कुछ शिष्टी आपको बता रहे थी उम्मीद करते हैं आपने अच्छे से note कर लिया होगा हलाकि कल भी जब तक numbers नहीं आएंगे हम आपके सामने सारी बाते रखते चलेंगे राजेश सर कोई रणीती है मारुतिक अंदर trade करना चाहिए कोई जरूरी नहीं है 8600 का level cross होना जरूरी है अगर आपको long side का trade यहाँ पे लेना है stock में higher side पे थोड़ा दवाव जरूर देखने को मिल रहा है तो 8600 के बाद यहाँ पे clear trend यहाँ पे बनता हुए दिखेगा near top में फिर 8800 8900 की तरफ गड़ेगा लेकिन अभी यहाँ पे थोड़ा वेट करेंगे breakout rate तो 8600 के उपर होगा downside में जो support है इसका immediate वो है करीब 83.50 के आसपास तो दोनों लेवल के आसपास अगर है stock मिलेगा तो ही हम trade initiate करेंगे result के पहले थोड़ा अवाइट करेंगे लेकिन इस पीच आप बांक्स के कुछ ट्रेद्जे करेंगे